तो चलिए भाग विधि से बहुपद का भाग कैसे करते हैं ये हमने कॉन्सेप्ट देख लिया। अब चलिए सीधा प्रश्नावली हल करते हैं। प्रश्नावली पहला देखते हैं। पहला ही प्रश्न है, बहुपद x square minus x plus one को x प्लस वन से भाग देकर भागफल एवं शेषफल ज्ञात करना है। ठीक है, भाग विधि से इसको हल करना है। ये बहुपद है, इसको हमको x प्लस वन से भाग देना है और भागफल और शेषफल निकालना है। सिंपल सबसे पहले क्या करते हैं, सबसे पहला स्टेप होता है जो भी बहुपद है, भाज्य जो है, उसको हम क्या करते हैं, उसके चर के घातांकों के घटते क्रम में रखते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं, यहाँ पे लिखेंगे हम, दिया है बहुपद, कौन सा बहुपद है, बहुपद पी एक्स बराबर x square minus x plus one. ठीक है, ये है क्या है, भाज्य है। ठीक है, इसको लिख लेते हैं भाज्य। भाजक दिया है, भाजक बहुपद, ये भी बहुपद ही है। पी एक्स कितना दिया है, एक्स प्लस वन। ठीक है, सबसे पहले अब हमको इस प्रकार से लिख लेना है। यदि इसमें अगर कई एक आध प्रश्न होगा देखना, उसमें क्या होगा, x square minus x plus one, ऐसा ना हो कि ऐसा भी हो सकता है x minus x square plus one. तब हमको उसको आ, सबसे पहले चर के घातांक के घटते क्रम में लिखना पड़ेगा। अगर ये आगे पीछे दिया है तो इसको हमको सबसे पहले इस क्रम में लिखना है। ठीक है, उसके बाद अब सिंपली हम क्या करते हैं, सीधा भाग देते हैं। X square minus x plus one, इसको हमको भाग देना है किससे, एक्स प्लस वन से। ठीक है, इधर रब का रब कार्य है, इधर लिखने की जरूरत नहीं है। ठीक है, इसको समझाने के लिए बता रहा हूँ। सबसे पहले क्या करते हैं, x प्लस वन को हमको इससे भाग देना है। तो अभी हमने देखा क्या करते हैं, इस x और ये एक्स स्क्वायर को दोनों को ध्यान में रखते हुए हमको क्या करना रहता है, इस x में कौन सी संख्या का गुणा करें कि एक्स स्क्वायर से ज़्यादा मत हो। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, इस एक्स स्क्वायर में इस x का भाग दे के देख लेते हैं। ठीक है, एक्स स्क्वायर में एक्स का अगर हम भाग देंगे, सिंपल क्या बचेगा, एक्स एक कम एक्स, इसका एक ऊपर जाएगा, जब भाग होता है तो क्या होता है, घात कम हो जाता है, तो एक्स और दो में एक जाएगा तो एक। ठीक है, क्या बच गया, एक्स। इसका मतलब है कि इस x प्लस वन में हमको किसका गुणा करना है, x प्लस वन में अब हमको किसका गुणा करना है, इस x का गुणा करना है। ठीक है, x प्लस वन में इस x का गुणा करेंगे तो इस एक्स स्क्वायर के बराबर आएगा पहला पद हमारा। ठीक है, तो सिंपल x प्लस वन में x का गुणा करके देख लेते हैं, x और x का गुणा होगा तो एक्स स्क्वायर और एक के साथ गुणा होगा तो x एकम एक्स। ठीक है, इस तरीके से ये आएगा। तो यहाँ पे सिंपल क्या करना है, x प्लस वन में किसका गुणा करना है हमको, तो x, चिन्ह के साथ लिखेंगे, प्लस है तो प्लस। क्या आया गुणनफल के बाद, x प्लस वन और x का गुणा किए तो क्या मिला हमें, एक्स स्क्वायर प्लस एक्स। इस तरीके से। अब क्या करना होता है, इसको घटाना रहता है। जैसे ही घटाते हैं इसके सामने का जो भी चिन्ह है वो बदल जाता है, ये प्लस और ये प्लस। ठीक है, इस तरीके से हो जाएगा। ठीक है, तो अब क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर में एक्स स्क्वायर को घटाना है अब। ठीक है, जोड़ना नहीं है, घटाना है। एक्स स्क्वायर में एक्स स्क्वायर जाएगा तो क्या हो जाएगा, ये कट जाएगा, तो यहाँ पर क्या बचा, शून्य। फिर यहाँ पे देखो माइनस एक्स है और ये माइनस एक्स है, अब दोनों चिन्ह बराबर है, माइनस एक्स है और माइनस एक्स है, तो क्या होगा, दोनों जुड़ जाएगा, एक्स और एक्स, ये हो जाएगा एक्स और एक्स क्या हो जाएगा, दो एक्स हो जाएगा, चिन्ह कौन सा रहेगा, माइनस एक्स। ठीक है, इस तरीके से ये तो आपको आता ही होगा। तो क्या हो जाएगा, जब माइनस एक्स में एक एक्स और घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस दो एक्स हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सीधा सीधा माइनस टू एक्स, ठीक है। अब क्या करते हैं, अगला स्टेप में क्या करते हैं, हम इस प्लस वन को यहाँ से नीचे उतारते हैं, प्लस वन, ठीक है, इस तरीके से। अब फिर हमको वही स्टेप करना है, इस एक्स प्लस वन में कौन सी संख्या का गुणा करें कि minus two x plus one, यानी कि माइनस टू एक्स से ज़्यादा मत हो पहला पद। तो हम सिंपल क्या करते हैं ये पता लगाने के लिए, माइनस टू एक्स में इस एक्स का भाग दे के देख लेते हैं पहले पद का, ये पहला पद और ये पहला पद को ध्यान में रखते हुए हम निकालते हैं। माइनस टू एक्स में एक्स का भाग दे के देख लेंगे कि कौन सी संख्या बचेगा, तो सीधा सीधा ये एक से कम और एक से कम कट जाएगा, बचेगा क्या, माइनस टू। इसका मतलब क्या है कि इस एक्स प्लस वन में अब हमको कौन सी संख्या का गुणा करना है, माइनस टू का गुणा करना है। यहाँ पे माइनस टू चिन्ह के साथ लिखना है, ठीक है। यहाँ पे तो हमने लिख लिया माइनस टू और एक्स प्लस वन में माइनस टू का गुणा करेंगे तो क्या मिलेगा, एक्स प्लस वन में माइनस टू का गुणा करेंगे तो क्या होगा, माइनस और यहाँ पे कुछ नहीं मतलब प्लस, माइनस और प्लस का गुणा होता है तो माइनस, फिर एक्स और टू, ठीक है। तो दो यहाँ पे क्या होगा, संख्या के साथ गुणा होगा, एक्स के सामने कुछ नहीं मतलब एक है तो दो एकम दो और एक्स कुछ नहीं यहाँ पे दो एक्स एकम एक्स एकम एक्स, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा माइनस टू और एक्स का गुणा होगा तो माइनस टू एक्स, फिर माइनस और प्लस का गुणा होगा तो माइनस दो और एक का गुणा होगा तो दो। क्या बोल, आ, क्या मिल गया हमको, minus two x plus minus two x minus two, यहाँ पे लिख देंगे minus two x minus two. अब हमको क्या करना है, इसको घटाना है। तो जब भी घटाते हैं तो ये जो चिन्ह है बदल जाता है। कैसे बदलता है हमने अभी देख लिया जब एग्जाम्पल देख रहे थे, तो माइनस का प्लस हो जाएगा और इस माइनस का भी प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो अब क्या हो जाएगा, देखो माइनस टू एक्स है और प्लस टू एक्स है, एक माइनस में एक प्लस में, सीधा सीधा कट जाएगा, ये हो जाएगा शून्य, ठीक है। जब भी बताया था जब भी कोई माइनस और प्लस वाला आता है तो बड़ी संख्या में छोटी संख्या घटा दो, दोनों संख्या बराबर है तो सीधा सीधा शून्य हो जाएगा। अब ये प्लस वन है और ये प्लस टू है, ठीक है। प्लस वन में दो को जोड़ना है, घटाना नहीं है, तो ये क्या हो जाएगा, प्लस वन और प्लस टू प्लस थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो इसको लिखने की ज़रूरत नहीं होती है इस तरीके से। तो देखिए ये पहला क्वेश्चन एकदम सरल है, जब हमने उदाहरण देखा तो काफ़ी ज़्यादा समय लगा क्योंकि समझाने पर जाहिर सी बात है पहला क्वेश्चन है, समझाने में ज़्यादा टाइम लग जाता है। सिंपल है एकदम। देखो अब हमारा ये भागफल हो गया और ये शेषफल हो गया, यही बस हमको कैलकुलेशन करना होता है। यहाँ से आप ध्यान में थोड़ा सा रखिएगा, ये सब रफ कार्य है, इसको करने की ज़रूरत नहीं होती है, इसको समझाने के लिए यहाँ पे बताया गया है, ठीक है। तो सिंपल से अब यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, अतः प्रश्न में हमें क्या पूछा गया है, भागफल पूछा गया है और शेषफल। तो अतः भागफल क्या होगा, भागफल बराबर हो जाएगा एक्स माइनस दो और शेषफल क्या हो जाएगा, शेषफल यहाँ पे जो बचा है वो हो जाएगा, शेषफल बराबर हो जाएगा तीन, ठीक है। यहाँ पे लिख देंगे उत्तर, ठीक है। इस तरीके से आपको क्वेश्चन हल करना है। एग्जाम में भी आपको सेम ऐसे ही हल करते जाना है स्टेप बाय स्टेप, वो अलग चीज़ है, ठीक है, उसको लिखने की ज़रूरत नहीं होती।
ठीक है, एकदम सिंपल है। पहला क्वेश्चन हमने हल कर लिया एकदम बहुत ही कम समय में। अच्छा, अब हमने हल तो निकाल लिया यहाँ पे, अब हमको क्रॉस चेक करना है कि हमने जो ये हल किया है वो सही है कि नहीं है, तो कैसे करना है। ठीक है, इसको करने की जरूरत नहीं होती, मैं आपको बता रहा हूँ। अगर इनकेस आपको बोला जाए कि ये सही है कि नहीं, आपको चेक करके बताओ, तो क्या कर सकते हैं आप। ये जो भाज्य होता है, अभी हमने पिछले देखा उदाहरण में देखा है, भाज्य बराबर क्या होता है, भाजक और भागफल का गुणनफल और शेषफल को जोड़ने से मिल जाता है। यानी कि भाज्य बराबर क्या होता है, भागफल सॉरी भाजक गुणा भागफल, भाजक गुणा भागफल और धन में शेषफल। ठीक है, इस तरीके से होता है। तो ये जो भाज्य है कौन सा है हमारे पास यहाँ पे, x square minus x plus one. ठीक है, और इस प्रकार से अगर हम भाज्य और भाजक भागफल शेषफल, तो हमारा जो भागफल और शेषफल मिला है उसके हिसाब से हम चेक कर लेते हैं। भाजक कितना है, एक्स प्लस वन है, और भागफल कितना है, हाँ भागफल है एक्स माइनस दो। ठीक है, और इसमें हमको कितना जोड़ना है, प्लस तीन। अगर ये बायां पक्ष और ये दायां पक्ष दोनों बराबर आते हैं, बायां पक्ष और दायां पक्ष अगर दोनों बराबर आ जाते हैं, तो सीधा सीधा ये हम आ, कह सकते हैं कि हमने जो हल किया वो सही है। निकाल कर देख लेते हैं, बायां पक्ष को रखते हैं, अब सीधा हम राइट हैंड साइड, ठीक है, दायां पक्ष को देखते हैं, एक्स प्लस वन है और गुणा है एक्स माइनस दो और प्लस में है फिर तीन। अभी हमने देखा है बहुपदों का गुणा कैसे करते हैं, इसका गुणा इन दोनों के साथ, फिर प्लस के साथ, प्लस वन का गुणा इसके साथ, तो सिंपल कर देते हैं, एक्स का गुणा होगा एक्स माइनस दो के साथ और प्लस वन का गुणा होगा एक्स माइनस दो के साथ और आखिरी में तीन है ही। ठीक है, इस तरीके से एक्स और एक्स का अगर गुणा करेंगे तो एक्स का स्क्वायर हो जाएगा घात जुड़ के, फिर उसके बाद यहाँ पे कुछ नहीं मतलब प्लस प्लस और माइनस का गुणा होगा तो माइनस एक्स और दो, दो और एक्स का गुणा होगा तो दो एक्स हो जाएगा। फिर यहाँ पे प्लस है, यहाँ भी प्लस है, प्लस और प्लस का गुणा होगा तो वन, सॉरी प्लस और प्लस का गुणा होगा तो प्लस वन एक्स का गुणा होगा तो सीधा सीधा वन एक्स या फिर एक्स लिख सकते हैं। फिर प्लस और माइनस का गुणा होगा तो माइनस वन और टू, ये दो एकम दो, ठीक है, एक और दो का गुणा होगा तो दो हो जाएगा। फिर आखिरी में क्या बच गया, तीन। इसको सिंपली हल कर लेना है हमको। एक्स स्क्वायर एक ही है, घात दो वाला पक्ष, देखो एक्स का घात दो एक ही एक ही पद है सिर्फ ऐसा जिसका घात दो है, यहाँ पे सीधा सीधा एक्स स्क्वायर लिख देंगे। अब देखो माइनस टू एक्स है और प्लस एक्स है, ये एक्स चर राशि एक्स चर राशि दोनों समान चर राशि है, तो ये आपस में जुड़ेंगे। ठीक है, आपस में किस प्रकार से जुड़ेंगे, जब एक माइनस और एक प्लस रहता है तो बड़ी संख्या में छोटी संख्या को घटा दो, तो दो एक्स में एक ठो एक्स को घटा देंगे तो क्या बच जाएगा, सिर्फ एक्स बचेगा। चिन्ह कौन सा रहेगा, जो बड़ी संख्या के सामने है, तो बड़ी संख्या दो है, दो के आगे माइनस है तो यहाँ पे माइनस रह जाएगा। प्लस में क्या बच गया आखिरी में, देखो यहाँ पे माइनस टू और प्लस थ्री, माइनस टू और प्लस थ्री बचा है, तो जब भी माइनस प्लस रहता है तो बड़ी में छोटी घटा दो, तीन में दो जाएगा तो बचेगा एक, चिन्ह कौन सी रहेगा, बड़ी संख्या के सामने वाला, तो यहाँ पे आ गया। तो देखो हमने जो दायां पक्ष देखा, भाजक और भागफल को गुणा करके शेषफल को जोड़ा, तब इतना आया। और ये चूंकि देखो हमारा भाज्य के बराबर है, ऑलरेडी किसके बराबर है ये, एल एस एच यानी कि लेफ्ट हैंड साइड के बराबर है, अतः हमने यहाँ सिद्ध कर दिया, प्रूव्ड। ठीक है, हालांकि सिद्ध करने के लिए नहीं बोला गया क्वेश्चन में, ये हमने चेक करके बताया कि हमने जो हल किया है वो सही है कि नहीं। तो यहाँ पे हमने चेक भी कर लिया, ये जो हमने हल निकाला है वो एकदम सही है, ठीक है। इस तरीके से आप भी चाहें तो क्रॉस चेक कर सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन में नहीं पूछा गया है, ना ही एग्जाम में शायद पूछा जाएगा, अगर एग्जाम में पूछा भी जाएगा तो इस तरीके से हम हल भी कर सकते हैं, ठीक है।